Hey guys, welcome to my channel Alka's healthy kitchen. आज Alka's Healthy kitchen में मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बंगाल की फेमस रेसिपी rajbhog recipe, जो बहुत ही टेस्टी बनते हैं। और अगर आप इस तरीके से बनाएंगे जैसे मैंने बनाए हैं तो आपके जो rajbhog है बिल्कुल फ्लैट नहीं होंगे, अंदर जाली भी पड़ेगी। आप देख सकते हैं इस तरीके से ये अंदर से परफेक्ट फूल के और अंदर जाली आपको दिख रही होगी। इस तरीके से आपके भी rajbhog तैयार होंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। लेकिन प्लीज़ हो सके तो नीचे सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा रेड कलर का, उसे सब्सक्राइब कर लें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, बेल आइकन को ज़रूर ऑल कर लें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने ले लिया है मिल्क, दूध ले लिया है मैंने यहाँ पे। जो मैंने यहाँ पे दूध लिया है वो काउ मिल्क लिया है। और एक उबाल आने के बाद गैस को मैंने बंद कर दिया है। एक ही उबाल आने दिया है, उससे ज़्यादा मैंने इसमें नहीं आने दिया है। और काउ मिल्क ही लेना है, बफेलो मिल्क नहीं लेना, भैंस का दूध नहीं लेना है, गाय का ही लेना है। और इसे थोड़ा रूम टेम्परेचर पे आने देंगे, मतलब कि इसे उबाल आने के बाद जब एक उबाल आ जाएगा इस तरीके से गैस बंद करने के बाद तीन चार मिनट ऐसे ही छोड़ देंगे। उसके बाद हम इसका छेना तैयार करेंगे। तो तीन मिनट लगभग हो गए हैं। आप चाहें तो नींबू का रस भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दो लेमन लें, उनका रस निचोड़ लें, थोड़ा सा पानी ऐड करके आप दूध में डाल दें तो दूध फट जाएगा। लेकिन यहाँ पे मैं ले रही हूँ वाइट विनेगर, जो आसानी से मार्केट में मिल जाता है। दो चम्मच विनेगर ले लिया है उसमें मैंने, और दो चम्मच ही लगभग मैंने पानी ऐड कर दिया है। और दूध में डाल के हमारा हम दूध को इस तरीके से फाड़ लेंगे। और ये देखिए बहुत अच्छे से हमारा दूध फट के तैयार हो गया है। और ये जो हमारा छेना निकला है इसे हम एक कपड़े में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक कपड़ा ले लिया है और एक बड़ा बर्तन ले लिया है। नीचे बर्तन में इसका जो एक्स्ट्रा सारा पानी है वो निकल जाएगा और जो हमारा छेना है वो कपड़े में रह जाएगा। और इसे अच्छे से हम वॉश कर लेंगे। तीन से चार बार बहुत अच्छे से वॉश करना है, जिससे जो इसका एक्स्ट्रा जो खट्टापन है, लेमन में भी खट्टापन होता है, विनेगर में भी होता है, तो वो खट्टापन निकल जाएगा। तो मैंने इसे चार बार अच्छे से वॉश कर लिया है और इसे हम रख देंगे सेट होने के लिए। चार से पाँच घंटे में ये हमारा सेट हो जाएगा पनीर। और तब तक हम अपनी चाशनी तैयार कर लेंगे। तो चाशनी तैयार करने के लिए यहाँ पे मैंने दो कटोरी चीनी ले ली है, दो कप लगभग है ये। और दो कप में मैंने छः कप पानी ऐड कर दिया है, क्योंकि इसकी जो चाशनी होती है काफ़ी एकदम पानी जैसी होती है, एक या दो तार की चाशनी नहीं बनती है। और पनीर हमारा बहुत अच्छे से रेडी हो गया है। अब हम इसे इसका डो तैयार कर लेंगे। तो जो हमारा पनीर था वो आप देख सकते थे पहले हार्ड था, इसे हमें सॉफ्ट करना है। तो जो हमारी हथेली का ये वाला पार्ट है, हथेली से इस तरीके से इसे अच्छे से मसलना है, रफ करना है, जिससे ये काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। और मैंने इसे कम से कम पाँच मिनट तक इस तरीके से ही मसला है। और आप देख सकते हैं ये पनीर जो काफ़ी हार्ड था वो काफ़ी सॉफ्ट हो गया इस टाइम पे, ये देखिए।
अब इसमें हम थोड़ा सा अरारोट कॉर्नफ्लोर ऐड कर देंगे। तो आधा चम्मच मैंने इसमें कॉर्नफ्लोर ऐड कर दिया और अच्छे से फिर से मिक्स कर लेंगे इसमें इस तरीके से ही। कॉर्नफ्लोर को पनीर में अच्छे से मिक्स कर लेना है और ये हमारा कॉर्नफ्लोर और पनीर आपस में बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। अब मिक्स करने के बाद मैं थोड़ा सा पनीर, वाइट पनीर साइड में निकाल दूँगी थोड़ा सा, और थोड़े पनीर में, आधे से ज़्यादा पनीर में हम कलर ऐड कर लेंगे। और बहुत कम पनीर मैंने साइड में निकाला है, एक स्पॉन्ज के जितना बस। और ये देखिए मैंने येलो कलर ऐड किया है, येलो फूड कलर। और जो बचा हुआ पनीर था उसमें हम थोड़े ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे, बादाम, पिस्ता, काजू, इस तरीके से मैंने ऐड कर दिए हैं। आप चाहें आप चाहें तो डायरेक्ट येलो कलर में भी ऐड कर सकते हैं डो में ड्राई फ्रूट्स को, लेकिन थोड़ा जब हम कट करते हैं तो अंदर से वाइट दिखेगा तो डिज़ाइन बहुत अच्छा लगता है। और इस तरीके से थोड़ा सा डो लेंगे, उसे थोड़ा सा राउंड करेंगे और थोड़ा सा फिर उसे फ्लैट कर देंगे इस तरीके से, हल्का सा फ्लैट करना है। ये देखिए इस तरीके से फ्लैट करके और इसके अंदर अब हम वाइट वाला डो फिल कर देंगे। इस तरीके से अच्छे से फिल कर देना है। ये देखिए, और हल्के हाथ से, बहुत ज़्यादा हल्के हाथ से इसे राउंड, इस तरीके से राउंड घुमा देना है, एक बॉल की शेप दे देनी है। और ये हमारा फर्स्ट स्पॉन्ज तैयार है बनके। इस तरीके से हम सेकंड भी तैयार करेंगे। हल्का सा राउंड घुमाएंगे, प्रेस करेंगे थंब से, अंगूठे से हल्का सा प्रेस करना है, दबाना है और अंदर थोड़ी सी फिलिंग इस तरीके से भर देंगे और राउंड कर देंगे इसे फिर से हल्के हाथ से। और ये देखिए सभी स्पॉन्ज हम इस तरीके से रेडी कर लेंगे। बहुत आसानी से फिलिंग हो जाती है, बहुत आसानी से सभी स्पॉन्ज बनके आपके तैयार हो जाएंगे। और ये देखिए आपके rajbhog स्पॉन्ज यहाँ पे फिल होकर के तैयार हैं। इधर हमारी चाशनी में अच्छे से उबाल आ गया है, बहुत अच्छे से चाशनी हमारी उबल गई है। एक एक करके सारे स्पॉन्ज हम चाशनी में डाल देंगे। जब हम चाशनी में स्पॉन्ज डालेंगे, ये ध्यान रखने वाली बात है, जब हम स्पॉन्ज डालेंगे चाशनी के अंदर तो फ्लेम हाई होनी चाहिए और जो चाशनी है एकदम से हाई फ्लेम पे होनी चाहिए, उसमें अच्छे खासे उबाल आना चाहिए। और अभी आप देख सकते हैं स्पॉन्ज कितने छोटे-छोटे हैं, लेकिन अब देखेंगे तो स्पॉन्ज हमारे बहुत बड़े आकार में हो गए हैं। ये देखिए इस टाइम पे आप देखिए, पहले जो स्पॉन्ज थे वो बहुत छोटे थे और अभी हमारे स्पॉन्ज काफ़ी बड़े हो गए हैं। इन्हें कम से कम आठ दस मिनट हो गए हैं और इन स्पॉन्ज को मैंने मीडियम फ्लेम पे पकाया है कम से कम पंद्रह मिनट के लिए। और पंद्रह मिनट के बाद हम फ्लेम को बंद कर देंगे। तो आठ दस मिनट में ही इनका जो आकार है छोटे से से कितना बड़ा हो गया है आप देख सकते हैं। और लगभग इस टाइम पे पंद्रह मिनट हो गए हैं। मैं फ्लेम को यहाँ पे बंद कर दूंगी और स्पॉन्ज हमारे बहुत अच्छे से स्पॉन्जी हो गए हैं, जो हमारे ये rajbhog हैं। ये देखिए बहुत अच्छे से हमारा rajbhog बन के तैयार हो गया है। और एक एक करके इस तरीके से हम बाउल में इन्हें निकाल लेंगे। और ये देखिए मैं कट करके दिखाती हूँ अंदर से, ये देखिए बहुत ही एकदम से जूसी और एक भी स्पॉन्ज हमारा फटा नहीं है, एकदम से गोल बहुत अच्छे हमारे स्पॉन्ज बन के तैयार हुए हैं। ये देखिए बहुत अच्छे से अंदर तक चाशनी गई है और तीन से चार घंटे इन्हें ऐसे ही छोड़ देना है, उसके बाद कट करें तो बहुत अच्छे स्पॉन्ज rajbhog हमारा बन के तैयार हुआ है, आप देख सकते हैं। तो ये हमारी परफेक्ट rajbhog sweet बन के तैयार है। आप भी इसे ज़रूर इंजॉय करें, इस festival पे ज़रूर बनाएं। Raksha Bandhan भी आ रहा है, जन्माष्टमी भी आ रही है, तो आप ज़रूर बनाएं, खाएं, बनाएं, लोगों को खिलाएं और अपने फेस्टिवलों को एंजॉय करें। जब हम घर पे कुछ बनाते हैं तो उसकी बात ही कुछ अलग होती है, उसमें हमारा प्यार होता है तो वो और भी बहुत अच्छे से बन के आता है और लोग उसे खाना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो अगर रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ ज़्यादा ज़्यादा शेयर कर दें, लाइक कर दें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ Alka's Healthy kitchen में। Thank you, bye bye.